तो हमारा जो चैप्टर चल रहा था सर, कौन सा चल रहा था? That is branch. ब्रांच में हमने एक सिंपल वाला पैटर्न कर लिया है, है ना? सिंपल कौन से वाला? चलो वॉइस तो आ जाएगी, एक बार डोर क्लोज कर देना। सिंपल वाला कर लिया है, ठीक है। चलिए सबको डिलीट मार दें। तो देखिए बहुत कम समय बचा है और बहुत कम समय के अंदर बहुत कुछ करना भी है आपने। बहुत टाइम, कितने क्लास की छुट्टी हो गई, दो या एक? दो हो गई फेस्टिवल की वजह से। देखो अब इसके अंदर हमने क्या देखा था कि भैया ब्रांच में हम debtor system करेंगे जिसमें कॉस्ट वाला सिस्टम एक से तीन क्वेश्चन हो गए हैं और एक इनवॉइस प्राइस वाला जो कि हम आज स्टार्ट करेंगे, इसके बाद स्टॉक debtor system होगा, ठीक है। पेटी कैश इसी के अंदर आ जाएगा आईपी वाले में। पहले हम समझ लेते हैं इनवॉइस प्राइस का, ठीक है। इसके कुछ क्वेश्चंस, इसके कुछ फॉर्मेट वगैरह हमने लास्ट क्लास में देख लिए थे। तो चलिए आ जाइए। चैप्टर का नाम है हमारा ब्रांच, और ब्रांच में हमारा जो मेथड चल रहा है दैट इज debtor system. और debtor system के अंदर दो पार्ट थे हमारे, एक था हमारा कॉस्ट के ऊपर जो कि हमने कंप्लीट कर लिया है, और एक है हमारा किसके ऊपर सर, एक इनवॉइस प्राइस, इनवॉइस प्राइस। और इसको शॉर्ट फॉर्म में मैंने कहा था मैं क्या नाम दूँगा, आईपी। तो चलिए पहले हम इनवॉइस प्राइस देखते हैं कि what is the invoice price. देखो हमने गुड्स को मान लेते हैं सौ रुपए का खरीदा, इसे परचेज किया, तो इसको बोला जाएगा हमारा कॉस्ट प्राइस। और इसको मैंने ब्रांच को बोला कि भैया तू इसको बेचियो, ब्रांच को इसको बोला कि इसको बेचना है तेरे को 120 में, इसको हम बोलते हैं सेलिंग प्राइस। और अकाउंटिंग की दुनिया में, ब्रांच की दुनिया में इसको क्या बोलेंगे सर, इनवॉइस प्राइस।
क्या बोलेंगे इसको? तो सबसे पहले तो आपको इनवॉइस प्राइस समझना होगा कि इनवॉइस प्राइस है क्या। तो यानी जो सेलिंग प्राइस होता है उसी को क्या बोल देते हैं हम? इनवॉइस प्राइस। मैं इसको ऐसे भी बोल सकता हूं, कॉस्ट के अंदर हमने 20% जोड़ करके बेचना है। मतलब कई बार यहां पे मैंने बता दिया कि मैंने बेचा है 120 का, तो आपको समझ में आ गया सर एक सौ बीस रुपए इनवॉइस प्राइस पे। लेकिन अगर मैं बोलता कि कॉस्ट प्लस 20% पे बेचना है आपको, तो आपको ये 120 भी खुद ही निकालना पड़ेगा। कॉस्ट कितने का है? 100 का, तो 20% ऐड कर दोगे। तो कई बार इनवॉइस प्राइस आपको सीधा ना देके आपको इस फॉर्मेट में दिया जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा इसी को इनवॉइस प्राइस कह लो, आईपी प्राइस कह लो, कई बार मार्कअप प्राइस भी हम बोल देते हैं। बाकी इनवॉइस प्राइस सबसे पॉपुलर है, यही बोला जाएगा। तो यहां तक हमें पता चल गया कि हम कॉस्ट प्राइस क्या होगा और इनवॉइस प्राइस क्या होगा। इनवॉइस प्राइस आपको गिवन भी हो सकता है और बनाना भी पड़ सकता है, ठीक है ना। अब हम बात करेंगे एक वर्ड और यूज होने वाला है इसके अंदर, बहुत पॉपुलर है, जिसको आपको समझना होगा। दैट इज वर्ड है हमारा लोडिंग, या फिर इसको बोलते हैं स्टॉक रिजर्व। स्टॉक रिजर्व, ठीक है, लोडिंग या स्टॉक रिजर्व। हम इसका मतलब क्या है, सिंपल सी बात है, प्रॉफिट का हिस्सा, यानी प्रॉफिट को ही अब हम क्या बोल देंगे, लोडिंग बोल देंगे, या फिर क्या बोलेंगे, स्टॉक रिजर्व के नाम से जाना जाएगा। मतलब सर जैसे फॉर एग्जांपल मैंने 100 रुपए का एक कॉस्ट था, मैंने बोला इसको बेचना है आपने, आपको सोल्ड करना है कितने का, 120 रुपए का। तो इसको क्या नाम दिया गया, दैट इज इनवॉइस प्राइस। इसको क्या नाम दिया गया, इनवॉइस प्राइस। अब इसके बीच का जो डिफरेंस है, इसके बीच का जो डिफरेंस है दैट इज आपका है 20 रुपीज। नॉर्मल बोलचाल में हम इस 20 रुपीज को क्या बोलते हैं, प्रॉफिट। लेकिन ब्रांच की दुनिया में इसको क्या बोलेंगे, लोडिंग या फिर स्टॉक रिजर्व, ठीक है ना। तो कुछ कुछ टेक्निकल वर्ड चेंज हो गए हैं, और उसके साथ साथ देखा जाए तो फिर हमें इस चैप्टर में यूज करना है मैक्स टू मैक्स। समझ में आ रही है बात आपको? तो अभी हमने क्या देखा, लोडिंग, और क्या देखा, इनवॉइस प्राइस। मैं कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछता हूं, क्वेश्चन आप जवाब दीजिएगा, जितने बच्चे लाइव भी हैं वो सब जवाब देंगे। मैंने कहा मेरा कॉस्ट पंद्रह सौ का है और मुझे जो सोल्ड करना है, यानी जो मैं सोल्ड करने के लिए सेंड टू ब्रांच करूंगा वो करूंगा मैं कॉस्ट प्लस ट्वेंटी परसेंट। तो मुझे आप इनवॉइस प्राइस बताइए और मुझे आप लोडिंग बताइए। दो पॉइंट मैंने क्वेश्चन मार्क में रखा हुआ है। इनवॉइस प्राइस बताइए और लोडिंग बताइए। तो बताएंगे इनवॉइस प्राइस क्या है। जितने बच्चे लाइव है फटाफट जवाब दे दीजिए। इनवॉइस प्राइस अगर यहाँ तक समझ में आए तो आप बता दोगे, नहीं आए तो नहीं बता पाओगे। इनवॉइस प्राइस क्या है हमारा? अठारह सौ रुपए हमारा इनवॉइस प्राइस होगा। कैसे सर? प्लस तीन सौ रुपए ऐड कर देंगे, दैट इज है कि नहीं अठारह सौ रुपए। नेहा का जवाब आ गया। कोमल डाउट किस नंबर पे ले सकते हैं, सॉल्व नहीं हो पा रहा। अभी बता दूंगा कोमल, आपका एक डाउट आया था आईपी प्राइस से ही लेके ब्रांच का, मैंने देख लिया है, अभी डिस्कस कर लेंगे। अब मैं जानना चाहता हूं, बताइए यहाँ पे लोडिंग कितना है। तो लोडिंग कितना है सर? तीन सौ रुपए का क्या है लोडिंग। लोडिंग अक्षय का जवाब आ गया तीन सौ रुपए। तो आपको ये तो समझ में आ गया कि लोडिंग कैसे निकालेंगे, इनवॉइस प्राइस। अब इसको थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करके अलग तरीके से हमें लोडिंग निकालना मेनली सीखना है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। कई बार जैसे मैंने कहा मेरा selling price question number one, मेरा सेलिंग प्राइस है सौ रुपए और जो है कॉस्ट प्लस ट्वेंटी फाइव परसेंट है, ठीक है ना, जो गुड्स भेजा गया कॉस्ट प्लस। तो आपको लोडिंग बताना है, लोडिंग का मतलब प्रॉफिट बताना है, ठीक है। तो इस सिचुएशन में देखा जाए सर, ये कॉस्ट के ऊपर पच्चीस परसेंट है और ये दे रखा है आपका इनवॉइस प्राइस दे रखा है। तो यहां पे लोडिंग निकालना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो, या फिर मैं इसको और सिंप्लिसिटी से लेके चलता हूं। चलो मैं लोडिंग को अभी लोडिंग ना बोल के मैं ग्रॉस प्रॉफिट का ही नाम दे रहा हूं ताकि आप समझ जाओ, ठीक है। अभी ग्रॉस प्रॉफिट का ही नाम आप दिमाग में रखना। मैंने कहा जीपी ऑन सेल्स टेन परसेंट, आप बताइए मुझे कॉस्ट कितना होगा, आप बताइए मुझे प्रॉफिट कितना है। तो आपका जवाब होगा सर जीपी किसके ऊपर है, सेल, और देवी क्या रखा है, सेल, तो दस परसेंट इसके ऊपर यानी आपका दस रुपए। कॉस्ट क्या होगा, दस रुपए प्रॉफिट अगर सौ रुपए में से कमाते हैं तो नब्बे रुपए। क्वेश्चन नंबर टू, अगर मैंने बोला सेलिंग प्राइस मेरा सौ है और जीपी ऑन कॉस्ट है ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो आपको कॉस्ट निकालना है और आपको जीपी निकालना है, यानी प्रॉफिट निकालना है। तो अब यहाँ पे आप डायरेक्टली इस पे पच्चीस परसेंट नहीं लगा सकते, यहाँ पे अब बदल जाएगा। क्यों? क्योंकि ये किसके ऊपर जीपी है, कॉस्ट के ऊपर, और ये क्या है हमारा, दोनों चीजें अलग है। यहाँ पे दोनों चीजें मैच हो गया था तो डायरेक्ट, यहाँ पे अलग है। यहाँ पे हमें क्या करना होगा, लेट एक्स का हेल्प लेना पड़ेगा। यहाँ पे क्या करना पड़ेगा हमें, लेट एक्स करना पड़ेगा, जो कि सिंपल तरीका है। दैट इज हम क्या करेंगे, sales is equal to cost plus में, सर सेल्स दे रखा है सौ रुपए, कॉस्ट नहीं पता तो एक्स मान लो, प्लस जीपी कॉस्ट के ऊपर कितने परसेंट है ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा एक्स बाय फोर। अब जब आप इसको सेल्फ सॉल्व करोगे तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा हमारा एटी, एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा, एटी आ जाएगा। नाउ अगेन आपका एटी कॉस्ट आ गया, तो जीपी आपको पता चल जाएगा बीस। समझे? ऐसे ही दूसरा पार्ट हो सकता है आपके पास। सपोज करो मैंने कॉस्ट दिया और जीपी मतलब लोडिंग है, जीपी ऑन कॉस्ट है ट्वेंटी परसेंट। अब आपसे मैंने पूछ लिया selling price and gross profit, तो अब सर ये भी कॉस्ट है और ये भी कॉस्ट है, दोनों मैच हो गए, तो अब बीस परसेंट डायरेक्टली इसी पे निकाल लेंगे। जब मैच हो जाए तो डायरेक्ट, तो बीस परसेंट निकाल के कॉस्ट में अगर प्रॉफिट जोड़ दो तो सेल होगा, दैट इज एक सौ बीस, और ये आपका कितना हो जाएगा, बीच का डिफरेंस बीस। क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार, मान लेते हैं हमारा कॉस्ट अगेन कितना है सर, सौ रुपए, और मैं कहूँ GP on sales that is twenty percent, GP कितने परसेंट है? नाउ अब हमें ये अलग है, ये सेल्स पे है और ये क्या है, कॉस्ट है। ऐसे सिचुएशन में हमें क्या करना होगा, ऐसे सिचुएशन में वही इक्वेशन ले लेते हैं, दैट इज आपका sales is equal to cost plus में ग्रॉस प्रॉफिट। तो सर सेल्स कितना है हमारा नहीं पता, इसको मान लो एक्स, कॉस्ट सौ रुपए है और जीपी सेल्स का है तो एक्स बाय फाइव, एक्स को इस साइड ले आओगे तो एक्स माइनस में एक्स बाय फाइव आ जाएगा। मैं समय मान के चल रहा हूँ कि थोड़ा बहुत तो आपको आता ही है कैलकुलेशन। आप इसको सॉल्व करोगे तो four x divided by five और इज इक्वल टू रह जाएगा हंड्रेड। आप सबको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, एक सौ 25, तो आपका आ जाएगा 125, इधर लिख देते हैं। इधर आ गया हमारा सेल्स, और सेल्स आ जाएगा एक्स दैट इज 125, तो हमारा जो जीपी आ जाएगा वो आ जाएगा 25। पहले ये देखिए, अब हमें एग्जाम में इतना टाइम नहीं है करने का, इसको हम शॉर्टकट पे लेके आते हैं। कुछ एक टर्म्स देखो इस वाले पॉइंट के अंदर और इस वाले पॉइंट के अंदर तो आपको शॉर्टकट की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि ये तो सीधा-सीधा कैलकुलेटर पे निकालना है। आपको शॉर्टकट चाहिए जब आपको एसपी और कॉस्ट हो और कॉस्ट और एसपी हो, ठीक है। तो कुछ एक परसेंटेज है जो एग्जामिनर ने कसम खा रखा है कि भैया हमें यही परसेंटेज पूछना है, तो आप याद ही कर लो उसको। तो यानी आपको सेल्स के ऊपर, या फिर हम पहले कॉस्ट पे ले लेते हैं, कॉस्ट के ऊपर और सेल्स के ऊपर। अगर कॉस्ट पे मैं 25% बोलूंगा तो सेल्स पे ऑटोमेटिक 20 हो जाएगा। अगर कॉस्ट पे 33.333% बोलूंगा, यहाँ पे ऑटोमेटिक सीधा 25% निकाल देना है। अगर यहाँ पे 50% बोलूंगा तो आप यहाँ पे 33.333% निकाल देना है। अगर मैं यहाँ पे 66.66 बोलूं तो यहाँ पे 50% निकाल देना है। यानी एग्जामिनर ने यही, मैंने तो ज्यादा परसेंटेज लिख दिया फिर भी। और अगर मैं नीचे हो जाऊं भाई, अगर मैं सिक्सटीन, सॉरी बीस परसेंट बोलूं तो आपने 16.666 परसेंटेज लिखा। इसके अलावा एग्जामिनर कुछ भी नहीं पूछेगा, सिंपल सी बात है। सर अप्लाई कैसे करोगे इसको? देखो इन दोनों पॉइंट पे तो कोई जरूरत ही नहीं अप्लाई करने का। अब मान लेते हैं हमें कॉस्ट दे रखा था और सेल्स पे कितना 20% था, तो अब हमें पता करना है अगर सेल्स पे 20 हो तो हम इसको कन्वर्ट कर लेंगे कॉस्ट पे। तो सेल्स पे 20 हो तो कॉस्ट पे कितना होगा 25। तो देखो 100 पे सीधा 25 निकाल के आप पहुंच सकते हैं यहाँ पे, यानी आपको इतनी सारे काम करने की कोई जरूरत नहीं है। सेम दूसरा इस पे आ जाओ, चलो सेल्स, अब यहाँ कॉस्ट पे कितना है 25, आपको पहुंचना है सेल्स के ऊपर, तो कॉस्ट पे अगर 25 हो तो सेल्स पे कितना होगा 20। तो सिंपल देखो आपने इस पे 20 निकाल के 80 करके कर लिया। समझ में आई बात आपको इसको कैसे अप्लाई करना है? तो एनी अमाउंट परसेंटेज बता दिया तो इस हिसाब से आपने अप्लाई करना है। तो ये चीजें आप याद कर लो, और मैं तो मानता हूं कि प्रैक्टिस करते करते आपको याद ही हो जाना है, ठीक है ना। आपके किताब में भी ऐसे कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं जिसके ऊपर बोला गया है कि एक बार प्रैक्टिस करके बताओ। सर कैलकुलेटर कौन सा यूज करना है? नॉर्मल कैलकुलेटर यूज करना है आपको जिसके ऊपर टेक्स्ट की वगैरह नहीं हो, सिंपल सा है जो आप ले लो तो बेटर है। और अभी से प्रैक्टिस कर लो, नहीं तो एग्जाम के अंदर बच्चे बटन ही ढूंढते रह जाते हैं, तो अभी से प्रैक्टिस करोगे तो ठीक रहेगा, ठीक है। तो ये कुछ एक पॉइंट है।
एक क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए, इसके और भी शॉर्टकट्स हैं अगर ये परसेंटेज नहीं है और, तो जैसे जैसे क्वेश्चंस आते जाएंगे मैं एक ही बार शॉर्टकट्स बताऊंगा। तो अभी भी बच्चे ना कंफ्यूज हो रहे हैं, मैं ये वाला करूं कि ये वाला करूं। जिसको ये वाला चीजें समझ में नहीं आ रहा, सबसे आसान तरीका ये वाला होता है, थोड़ा लेंदी होता है लेकिन एक्यूरेट आंसर समझ में आ जाता है, और जिसको दोनों समझ में आ गया वो फॉलो कर सकते हैं। अब इसके अंदर कई बार और भी शॉर्टकट आता है तो क्वेश्चंस के बीच-बीच में हम यूज करेंगे उसका, ठीक है ना। चलिए अब हम इसका फॉर्मेट की बात कर लेते हैं ब्रांच में। सर हम सीख रहे हैं ब्रांच अकाउंट, अगेन अब फॉर्मेट थोड़ा सा बदल जाएगा, वो रहना वही चीजें हैं, बस कुछ बातें बदली जाएंगी। सर क्या चीजें बदलने वाला है अभी देख लीजिए, बता देते हैं क्या बदलेगा इसमें। That is branch account, ठीक है। यहां अगेन पर्टिकुलर, यहां अमाउंट और यहां अमाउंट। <clears throat> देखिए पहले क्या करते थे हम, अब भी वही करेंगे। यहां पे लिखते थे टू ओपनिंग बैलेंस, जितने भी एसेट्स के ओपनिंग बैलेंस है इधर लिख लिया करते थे, है ना। और सर एसेट्स के ओपनिंग बैलेंस में क्या-क्या था, जैसे बैंक हो गया, डेटर हो गया, स्टॉक हो गया, पेटी कैश हो गया, एंड बहुत सारे और भी एसेट्स होते हैं, लिखने लगेंगे तो पूरी शीट ही भर जाएगी हमारी तो, है ना। जैसे फर्नीचर हो गया, मोटर कार हो गया, मशीनरी हो गया, बहुत सारे एसेट्स हैं, लेकिन जो यूजेबल है वो हमने लिख लिए। सेम हमें इसके क्लोजिंग बैलेंस को भी इस साइड लिखना होता है, बाय क्लोजिंग बैलेंस। क्लोजिंग बैलेंस में भी क्या आ जाएगा, अगेन रिपीट हो जाएगा, bank, debtor, stock, petty cash, और ये सारा क्लोजिंग बैलेंस सीधा बाहर लिख लीजिए या फिर अंदर कैलकुलेट करके डायरेक्ट बाहर लिख लीजिए। यही सीखा था। कुछ चीजें और लिखी जाती थी, वो भी लिख देते हैं। बिल्कुल एग्जैक्ट मैं पिछले वाला पहले फॉर्मेट बना दूं आपके लिए। कुछ चीजें और भी लिखी जाती थी, दैट इज यहाँ पे गुड्स सेंट अब भी लिखा जाएगा, और कुछ एक्सपेंसेस लिखे जाते थे, एक्सपेंस पेड बाय जो एचओ पेड करता था, दैट इज आपका हो सकता था रेंट हो सकता था, सैलरी एंड एक्सेट्रा लिख लेते, पेटी कैश भी लिख देते हैं, पेटी कैश एंड एक्सेट्रा, ठीक है ना। अब देखिए आगे, इन सभी का जो भी टोटलिंग रहता था वो हम यहाँ कर देते थे, ये कर देते हैं। और बाय साइड में एक और पॉइंट आ जाता था, क्या, बाय रेमिटेंस। इसके अंदर कैश सेल्स और कलेक्शन डेटर, जो भी आता था अमाउंट ये इधर लिख लिया। और एक पॉइंट रह गया, क्या आ जाता था, बाय गुड्स रिटर्न। इतना आपको पूरा याद है। इसके बाद इसमें से क्या निकल जाता था, प्रॉफिट या लॉस। अब मजे की बात है कि अब जितनी भी चीजें लिखी जाएगी ये आईपी पे लिखा जाएगा। किस पे लिखा जाएगा? आईपी का मतलब क्या होता है? इनवॉइस प्राइस यानी सेलिंग प्राइस। ये भी सेलिंग प्राइस पे होगा। और सर ये तो सेलिंग प्राइस पे होता ही होता है, और ये भी आईपी पे होगा, और सर ये भी आईपी पे होगा, यानी सब कुछ सेलिंग प्राइस पे। अब आप देखो, अगर मैं अपने ट्रेडिंग अकाउंट बनाऊं और सब कुछ सेलिंग प्राइस पे रखूं तो क्या प्रॉब्लम आएगी, देखना। ट्रेडिंग अकाउंट आपने किया है, मैं एक छोटा सा एग्जांपल ले रहा हूं, फिर आप समझ जाओगे जो मैं आगे करूंगा इसके बाद स्टेप क्लियर हो जाएगा। सपोज करो मैंने गुड्स परचेज किया है दैट इज हजार रुपए का। इसमें तीन सौ रुपए का प्रॉफिट रखूंगा और बेचूंगा कितने का, तेरह सौ रुपए का, ठीक है। अब मेरे पास ओपनिंग स्टॉक है जिसकी कीमत दो सौ है और इसमें सौ रुपए का प्रॉफिट है, दैट इज कितने आ गए, तीन सौ रुपए आ गए, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो तेरह सौ और मैंने गुड्स को जो सेल किया है, सेल्स नगद कैश जो भी हो, सेल की बात करें तो सेल मैंने आठ सौ कर दिया है, करेक्ट, आठ सौ रुपए का, तो ये तो ऑलरेडी आईपी पे है। और मेरे पास जो क्लोजिंग स्टॉक है, क्लोजिंग स्टॉक है जिसकी कीमत सोलह आठ, जिसकी कीमत छह सौ है और उसके ऊपर दो सौ का प्रॉफिट है। तो यानी अब मैं आपसे क्लोजिंग स्टॉक का आईपी पूछूं तो आप बताओगे आठ सौ। अगर मैं गुड्स परचेज का आईपी पूछूं तो आप बताओगे, अगर मैं ओपनिंग स्टॉक का आईपी पूछूं तो बताओगे, और सेल्स तो आईपी पे ही रहता है। अब मैं अगर इसको ट्रेडिंग अकाउंट में हर किसी को आईपी पे ले लूं ओपनिंग स्टॉक, तो सर ओपनिंग स्टॉक कितने का है, आईपी पे ही लूंगा मैं, तो ओपनिंग स्टॉक बताओ कितना लूंगा मैं, तीन सौ। सेल्स कितना लूंगा मैं, आठ सौ। परचेज कितना लूंगा मैं, तेरह सौ। क्लोजिंग स्टॉक कितने लूंगा मैं, आठ सौ, छह सौ क्लोजिंग ना। अब टोटल करो कितने हो गए और इधर टोटल कितने हो गए, तो प्रॉफिट तो निकलेगा ही नहीं कभी लाइफ में। प्रॉफिट तो तब निकलता है ना जब सेल्स हमारा ज्यादा वैल्यू का हो और परचेज। अब तो हमने क्या करा, परचेज को भी सेल्स के वैल्यू के खड़ा कर दिया, यानी ये साइड और ये साइड इक्विवेलेंट कर दिया हमने, तो, तो कभी लाइफ में प्रॉफिट आएगा नहीं। इसका मतलब सर इसको आप सेलिंग प्राइस पे मत दिखाओ, इसको किस पे दिखाओ, लेकिन ब्रांच कहता है तुम सेलिंग प्राइस पे दिखाओ, तो भाई प्रॉफिट कहां से आएगा तेरा। तो इससे बचने के लिए ब्रांच ने बोला मैं सेलिंग प्राइस पे बोल रहा हूं, इसका दूसरा उपाय सुनो। बोला गया भैया इसके अंदर जितना प्रॉफिट है ना इसमें से माइनस करने के बजाय आप उसको अपोजिट साइड में अगर लिख दो ना उसका प्रॉफिट का हिस्सा, तो वही माइनस हो जाता है। जैसे इसके ऊपर प्रॉफिट तीन सौ रुपए है तो यहां पे लिख दो लोडिंग, कितने रुपए लिख दो, तीन सौ। ओपनिंग स्टॉक में भी प्रॉफिट जुड़ा हुआ है, कितना प्रॉफिट जुड़ा हुआ है, सौ रुपए, इसके अपोजिट साइड लिख दो।
सर सेल्स में तो प्रॉफिट होता ही, तो इसमें से प्रॉफिट निकाल तो सकते नहीं। क्लोजिंग स्टॉक बिका नहीं है, आप ही के पास पड़ा हुआ है, इसमें भी प्रॉफिट जुड़ा हुआ है। अपोजिट साइड लिखो, कितने हो गए? 400। अब जब आप करोगे ना तो आपका इस सिचुएशन में सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट किसके अंदर इंक्लूड रह गया? अच्छा 200 है, क्लोजिंग स्टॉक का प्रॉफिट कितना है? 200 है। अब आप टोटल जब करोगे तो आपका टोटल देखो क्या आएगा। अब मैं अगर बोलूं कि सर परचेज के अंदर 300 रुपए प्रॉफिट जुड़े हुए हैं, सही बात है, लेकिन मैंने इसके अपोजिट साइड जब 300 लिख दिया तो अब प्रॉफिट जुड़ा हुआ नहीं है। अब आप एक्चुअल डिजिट निकाल सकते हो, जैसे कि 1900 और इधर भी क्या आएगा 1900, और इधर कितने हैं 1800, तो प्रॉफिट कितने का आ गया 100 रुपए। इसी क्वेश्चन को आप बिना वैसे कर लोगे, अगर मान लेते हैं मैं इसके साइड में ही लिख देता हूं, अगर हम इस क्वेश्चन को पहले करते जैसे नॉर्मल ट्रेडिंग में करा करते थे तब भी 100 ही आएगा। देखो हमारा यहाँ 600 आ जाएगा, यहाँ इसकी जगह पे क्या आ जाएगा 600 आ जाएगा, और परचेज की जगह पे क्या आ जाएगा 1000 आ जाएगा, ओपनिंग स्टॉक की जगह पे क्या आ जाएगा 200 आ जाएगा, सेल्स तो वही रहेगा। वैसे कर लो 8 और 6 1400, 1400 में से आप कितने माइनस कर दोगे 1200, और कुछ भी रह गया क्या 100 200, परचेज कितना लिया 1000, क्लोजिंग कितना ले लिया 600, 200, कितने हो गए 800 और 600 1400, और 1400 में से कितने माइनस करोगे तो यहाँ 200 बचना चाहिए, गलत तो नहीं करा टोटल आपने, 800, रुक जाओ देख लेते हैं, 2000 है। देखो आप हमेशा टोटल गलत बताते हो। अब देखो ये 200, ठीक है, और वैसे भी कितना आ रहा है हमारा 200 आ रहा है। तो मतलब सर मुद्दे की बात है, इस अकाउंट में भी कुछ ऐसा ही करना पड़ेगा। तो हम ऐसा क्या काम करें इस अकाउंट में कि जो ये सेलिंग प्राइस पे है वो ऑटोमेटिक कॉस्ट बन जाए। क्या काम करोगे सर? इसके ऊपर जो भी प्रॉफिट का हिस्सा है उसको अपोजिट साइड में लिख दो। किस नाम से लिखोगे? या तो आप लोडिंग के नाम से लिखो, या एक और नाम बताया था इसका स्टॉक रिजर्व। तो सर किस किस पे लोडिंग निकलेगा, किस किस पे ऐसे काम होंगे, तो वो चीजें मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। कुछ गिनती के चीजें हैं, बाकी डेटर वेटर अकाउंट सब वही सेम रहेगा सर, उसमें कोई बदलाव नहीं है। तो सर लोडिंग वोडिंग की बात कर रहे थे हम, तो एक तो निकलेगा बाय क्लोजिंग स्टॉक पे, यहाँ समझाने के लिए एग्जामिनर को लिख दोगे वैसे स्टॉक रिजर्व।
किस पे? क्लोजिंग पे। और किस पे निकालोगे? स्टॉक रिजर्व। किस पे? जीएस लिख रहा हूं, जीएस का मतलब गुड्स सेंट पे, ठीक है। इसके बाद अब इधर वाली चीजों को इधर लिख देंगे, टू स्टॉक रिजर्व। सर किस पे? क्लोजिंग स्टॉक पे, टू स्टॉक रिजर्व। किस पे सर? स्टॉक रिजर्व किस पे निकालोगे? इधर से, इधर से रिटर्न पे, गुड्स रिटर्न पे। बाकी सर अब सेल्स पे नहीं निकालोगे, सेल्स में निकाल ही देंगे तो फिर कॉस्ट पे हो जाएगा, फिर नहीं आएगा प्रॉफिट। समझ रहे हो बात को? यानी इन आइटम पे दो इधर और दो इधर, ये चार आइटम है जिसके ऊपर आपको क्या निकालना है? स्टॉक रिजर्व। क्यों निकाल रहे हैं? क्योंकि पहले से सब कुछ सेलिंग प्राइस पे है तो प्रॉफिट नहीं निकलेगा, और अगर हमने उसको कॉस्ट पे कन्वर्ट कर दिया तो हो जाएगा। तो मैं कह सकता हूं कि अगर इसके अंदर का लोडिंग कह लो या प्रॉफिट कह लो या स्टॉक रिजर्व अपोजिट साइड में लिख देते हैं तो भले ही ये सेलिंग प्राइस पे गिवन हो, लेकिन अगर इसके अपोजिट साइड में इसका प्रॉफिट लिख देंगे तो ऑटोमेटिक किसमें कन्वर्ट हो जाएगा वो? कॉस्ट में। किसमें कन्वर्ट हो जाएगा वो? कॉस्ट में। हाँ बिल्कुल प्रीवियस फॉर्मेट है। अब अगर आप देखोगे पिछला फॉर्मेट मैं आपको दिखाता हूं, चलो सर पिछले फॉर्मेट और इस फॉर्मेट में क्या बदलाव आया, ये देखिए एग्जैक्टली पिछला ही फॉर्मेट है। ये डेटर अकाउंट वही बनेगा, इसमें कुछ नहीं, एग्जैक्टली सब कुछ ओपनिंग क्लोजिंग, यहाँ नॉर्मल लॉस नहीं लिखा, मैं लिख देता हूं अभी, ठीक है, सब कुछ वही है। और अब आपने क्या करा, इस फॉर्मेट के अंदर बस दो चीजें ऐड ऑन कर दिया। सर क्या ऐड कर दिया? लोडिंग, एक ही चीज है। और sir normal loss abnormal loss भी रहेगा, बिल्कुल हाँ रहेगा, इंपॉर्टेंट पार्ट है, इधर लिख देता हूं। अच्छा इधर ओपनिंग स्टॉक आएगा, हाँ ये ओपनिंग आएगा, ठीक है। नॉर्मल लॉस, इसके ऊपर भी लोडिंग निकलना होता है, लेकिन इसके ऊपर हम स्टार बना देते हैं, जब क्वेश्चन में आएगा तो ज्यादा हमें समझ में आएगा, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन में नहीं आएगा, आएगा जरूर। तो ये क्या है हमारा फॉर्मेट है। सर किसका फॉर्मेट है ये? जब हमारा चीजें इनवॉइस प्राइस पे होगा। तो अब आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं ये चीजें क्यों बता रहा था, क्योंकि आपको हर बार प्रॉफिट निकालना पड़ेगा, ठीक है ना। अब सपोज करो कई बार आपको मैंने बोला कि गुड्स मैंने भेजा है कॉस्ट पे, तो आप यहाँ पे कॉस्ट नहीं लिखोगे, ऑलवेज क्या लिखोगे? इनवॉइस। यानी ये जो ब्रांच अकाउंट बना रहे हैं ये किस पे बन रहा है हमारा? आईपी, यानी इनवॉइस प्राइस पे, ठीक है। लोडिंग क्या कहते हैं, स्टॉक रिजर्व क्या कहते हैं और इनवॉइस प्राइस क्या कहते हैं, सारी चीजें हमने देख लिया। तो इसको फटाफट से एक बार नोट करिए आप।